जो 20-25 साल से कम है, अगर हर लड़का एक मुसल्मान लड़की से शादी करना शुरू कर दे, तो तीन पीड़ी के अंदर इनकी चंसे क्या आज़े से कम हो जाएगी, इनकी धरक्यों से शादिया करो, इनके बच्चे पैदा करना करो, हम यह फिल्म देख रहे हैं, वो अपने जो यह फिल्म है, मुझे लगता है, यह दो हजार 24 का एलेक्शन टैंड है, यह जाएंगे दुनिया बार में कहेंगे, देखें कश्मीरी पंटों के साथ जलुम हुआ है, पाकिस्तान ने हमें उजाड़ा, पाकिस्तान ने मिल्टन सी की, उस वकित आम मुसल्मान उसमें नह के आ रहे हैं, जहां कश्मीरी पंटिटों के मुताबिक यह पिक्चर क्या है, किस चीज को बढ़ावा दे रही है, जिनोंने हमला किया वो कौन थे, जिन पर हमला हुआ वो कौन थे, किन-किन पर हमला हुआ इस पिचर में, किन-किन पर हमला दिखाया, किन-किन पर हमला नही दिखाया कश्मीर पंडिट जो है वो खुद क्या कह रहा है इस पिच्चर में मैं वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ साथ जो डिरेक्टर है वीवेक अगनी होतरी उन्होंने किस तरीके से कैरेक्टर को छुपाने की कोशिश करी सेलेक्टिवली जो है वो इसके अंदर वारदात दिखाई है और बाकी लोगों पर जो हमले हो रहे थे वो छुपाने की कोशिश करी यहां सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा आपके साथ के जिस तरीके से ये मूवी बाहर आई और लोगों ने इस पर अपनी अपनी राय देनी शुरू करी एक पक्ष था के उसको काफी पसंद आई कश्मीरी पंडिटो का जो जखम था वो हरा हो गया लोगों के सामने ये पिक्चर को रख करके अबदानी की दुनिया को कोशिश करी के उनके उपर क्या बीती थी लेकिन वहीं इस पिक्चर पर इस बात का भी आरोप है कि इस पिक्चर में बहुत से चीज़े छुपाई गई हैं यहां जो चीज़े छुपाई गई हैं वो भी मैं शेयर करूँगा लेकिन सबसे पहले मैं शेयर करता हूँ कि BBC ने पूरी तरीके से खुलासा कर दिया है जब उन्होंने जम्मू में रह रहे कश्मीरी पंडिटो से इस पिक्चर के बारे में राय पुछी और ये जानने की कोशिश करी कि उनकी क्या राय है इस पिक्चर के बारे में तो और उन्हें ये भी कहा अपने बायान में कश्मीरी पंडिटों ने के जिस तरीके से वहां मुसल्मानों को भी मारा गया था, सिखों को भी मारा गया था, वो चौपाने की कोशिश करी है बेशक से ये कश्मीरी पंडिटों के साथ जलुम हुआ है लेकिन इसमें ये भी होना चाहिए था कश्मीरी मुसल्मान जो हिंदोस्तानी है उनको भी मारा गया वो नहीं दिखाया गया है फिल्म में और जो सिख मारे गये है वहां मिल्टनसी की वाज़ा से उसको नहीं फिल्म किया गया था कश्मीरी पंडिटों ने पूरी तरीके से धज्जिया उड़ा दी है और साफ रखनी की अपनी बात को कोशिश करी है किस तरीके से ये पिक्चर सिर्फ एक प्रॉपगैंडा की तना है और लोगों के सामने सिर्फ नफर्द भरने ये पिचर काम कर रही है हमें लाच्ट पर यही दिखता है कि जो दूरियां थी हमारी जो हमने नजदीक किये थे जिनको हमने पास पास लाने की कोश्च की थी उसको मुझे लगता है कि इससे और ज़्जादा दूरिया होंगे क्यों कुछ कश्मीरी पंडिट ने तो ये तक अरक हमारे काज को उजागर करने के लिए किया है और कोई फिल्मी प्रोड्यूसर निकले वो दौतर्फा करें उसको बॉल्ड मनुंगा जो दौतर्फा जो जनोसाइड हुआ है उसको उजागर करके एक फिल्म बनाए इसलिए मैं और किसी प्रोडूसर डिरेक्टर से अपील करता हूँ कि दोनूट साइड के इस माहोल को जो उन पर भी गुजरी है मेजार्टी कॉम्टी पर भी उनके और हमारे जखमों को पूरा उजागर करें कुछ कश्मीरी पंडिट के मताविक तो उनको टिशू पेपर की तरना यूस किया गिया है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से इनके लिए जो मदद है वो इतनी नहीं आई जितनी इन पर चर्चा हो गई है हमारे नाम पर जो खाली पिक्चरें बनी और कुछ नहीं हुआ है ये एक जिस हिसाब से हमें 1990 से लेकर आज तक जो है एक पॉलिटिकल टिशू पेपर के तरह हमें यूज किया गिया और आज भी वही हो रहा आज तक हमारी सुद्ण नहीं लेकिन लेकिन इस सरकार ने भी आज तक हमारी सुद नहीं ली तो यहां सबसे बड़ी बात है जो लोग इस पिचर को देखने के बाद एक तरफा अपनी राय को बना रहे हैं और अगर हम देखें तो यहां सिनमा हॉल के बाहर नारे बाजी हो रही है अगर उनके जहन में यह सारी बाते ऐसी है कि यह जो हमले हुए हैं वो पाकिस्तानी मिलिटन्स के द्वारा हुए है ना की भारत में रहने वाले मुसल्मान के द्वारा तो फिर ये नारे बाजी जो हो रही है ये जो टीवी पे बैट करके ये बाते कही जा रही है कि 32 सालों से कश्मीरी पंडिट बहुत रोए हैं अब उनके रोने की बारी तो ये सारी जो बाते हो रही हैं ये किन के लिए हो रही हैं सबसे बड़ा सवाल इस वक्त इस बात पर पूछा जा रहा है और जो लोग सिनमा हॉल से निकल रहे हैं जो लोग सिनमा हॉल में ये मूवी देख रहे हैं वो जो emotional हो रहे हैं क्या वो पाकिस्तानियों के बारे में ये राय रख रहे हैं या भारतियम मुसल्मानों के बारे में ये राय रख रहे हैं ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है और तो और मैं आपके साथ शेयर कर दूँ के दललन टॉप में जो है विवेक अगनी होतरी का एक शो है यानि एक इंटर्वियू आने वाला है और जो पत्रकार ने सवाल पूछे बड़े सवाल पूछे हैं और इतना बड़ा आरोप लगा है उनके उपर के इस पिक्चर के अंदर चुन-चुन करके उन सीनों को कश्मीरी पंडित को मारा गिया है ना कि उन सीनों को जिसके अंदर मुसल्मानों को भी मारा गया सीखों को भी मारा गया विवेक अगनी होतरी की अपनी एक पॉलिटिक्स है और इसलिए उन्होंने सिर्फ एक ही कालखंड की कुछ घटनाय दिखाई जिसमें चुन-चुन के चिन्हित करकर के कश्मीरी पंडितों को मारा गया लेकिन उसी वक्त में जिन कश्मीरी मुसलिमों को उन आतंगवादियों ने मारा उनके बारे में नहीं दिखाया गया और तो और इस पिचर और डिरेक्टर के उपर इस बात का अतक का आरूप है कि उन्होंने इस पिचर मे से जग मोहन जी का character ही घायब कर दिया है जो कि भारतिय जंता पार्टी से जुड़े थे तो उनका character पिच्चर में क्यों नहीं है आप ने consciously कुछ चीजों को छोड़ दिया एक जो किरदार है जग मोहन को ताजा करने वाली पिच्चर है तो एक डिरेक्टर के लिए ये सिर्फ और सिर्फ मूवी है क्योंकि वो खुद कह रहे हैं कि इस पिक्चर में उसने क्यों नहीं चर्चा करी उस पिक्चर में क्यों नहीं चर्चा करी क्यूं ये डिरेक्टर ऐसी बयान बाजी कर रहे हैं जब उनके लिए भी वो चाते हैं लोग इस दुख और दर्द को यात रखे हैं तो फिर वो ये बाते क्यू छुपाते हैं लोगों से सबसे बड़ी जो सवाल है वो ये है तो जैसे कि मैंने बताया किस तरीके से इस पूरी पिक्चर को इस वक्त देखा जा रहा है दो पक्ष हो चुके हैं एक पक्ष काफी जो है वो इस पिक्चर को ले करके अपने दुखों को ले करके अपने घम को ले करके कश्मीरी पंडिटों को ले करके याद कर रहा है उनके कि ये सिंपती रख रहा है तो दूसरा पक्ष ये कह रहा है कि इसमें से सचाई पूरी नहीं दिखाई गई है कश्मीरी पंडिट खुद खिलाफ है इस पिक्चर के वो खुद कह रहे हैं कि कैसे इस पिक्चर में एक तरफा कहानी बदाई गई है दो तरफा दिखानी की मांग करी उन्होंने producer और director से किया एक और producer और director वो दोनों तरफ इस picture को बना करके दोनों तरफ की कहानी बयान करने की कोशिश करें तो यह थे कश्मीरी पंडिट जिनकी तरफ यह राय है जिनको कश्मीरी पंडिटों से कोई लेना देना नहीं है वो यह नारेवाजी कर रहे हैं यह ऐसे बाते करते दिखाई दे रहे हैं कश्मीरी पंडिटों से कोई पूछता नहीं दिखाई दे रहा और यहां तक कि कुछ लोगों ने तो यह भी मांग करी producer और director से कि अगर वाखे में यह picture कश्मीरी पंडिटों के लिए थी तो इस picture से कमाया हुआ एक एक पैसा आप कश् लिएवम्स करी ओढ़े हैं कि पूप पैसा आप कश्मीरी पंडिटों से कर द देने देने हैं कर देने कि देने हैं कि आप कर देने हैं कि अपिछ